प्रिय छात्रों नमस्कार, आपके अपनी YouTube channel Rk4 Academy में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे अर्धवार्षिक परीक्षा 2021-22 विषय हिंदी और क्लास 11th का। जी हाँ दोस्तों, class 11th का हिंदी सब्जेक्ट का जो कि 29 तारीख को पेपर होने वाला है उसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। तो आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Rk4 Academy. दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो नीचे रेड वाला बटन है उसे प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन अवश्य प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अर्धवार्षिक परीक्षा 2021-22 विषय हिंदी विशिष्ट है और समय 3 घंटा आपको दिया जाएगा, जिसमें पूर्णांक है 80। यह कुछ निर्देश दिए हुए हैं, सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है। जो भी क्वेश्चन पहले बने उसको पहले कर लीजिए और जो क्वेश्चन ना बने उसे बाद में कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला क्वेश्चन है, शास्त्रीय संगीत का स्थायी भाव क्या है? इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, जलतलय, गंभीरता, चक्राता, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसी तरह हमारा दूसरा क्वेश्चन है, रजनी पाठ की लेखिका कौन है? रजनी पाठ की जो लेखिका है वह रजनी पाठ की लेखिका कौन है? तो सुभद्रा कुमारी चौहान, शिवानी महादेवी वर्मा, मन्नू भंडारी। दोस्तों आप क्वेश्चनों का स्क्रीनशॉट फटाफट कर लीजिए। इसका आंसर चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे जैसे मैं ही आंसर का वीडियो डालूं तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो। इसी तरह तीसरा क्वेश्चन, कारागार में भवानी प्रसाद किस कार्य में व्यस्त थे? कातने में, यहाँ पास कातने होगा, काटने नहीं, कातने में, बुनने में, रंगाई में, लड़ने में। किस संचार शास्त्री का अनुभव संचार अनुभवों की साझेदारी होती है? एडिसन, बिलग्राम और मार्कोनी, बिलबर प्रेम। दोस्तों इनका स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर लीजिए। इसी तरह क्वेश्चन नंबर 5 देख लेते हैं, जो कि आपके स्क्रीन पर दिए हुए हैं। इस्पाती घाटी किस धर्म का अधिक बोलबाला है? हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, सनातन धर्म। कभी यहाँ पास कभी नहीं होगा, कभी होगा। कवि का पिता को क्या महसूस नहीं हुआ? अकेलापन, जवानी, बुढ़ापा, भाईचारा। फटाफट इन क्वेश्चनों का स्क्रीनशॉट कर लीजिए। इसी तरह हम अगला क्वेश्चन बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, मोर मुकुट कौन है? मोर मुकुट कौन है? मोर मुकुट के नाम से कौन जाना जाता है? श्री कृष्ण, श्री राम, रावण, महादेव। दोस्तों इनका आंसर आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है। पहले का आंसर होगा बिलबर प्रेम होगा, तो यहाँ पास दिलबर प्रेम लिखा गया है, बिलबर प्रेम होगा पहले के आंसर। दूसरे के आंसर होगा गंभीरता, तीसरे के आंसर होगा मन्नू भंडारी और चौथे के आंसर होगा बौद्ध धर्म, पांचवा के आंसर होगा कातने में और छठवें के आंसर होगा बुढ़ापा और सातवें के आंसर होगा श्री कृष्ण। दोस्तों इसका स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर लीजिए। इसी तरह हम बात करते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति की, तो इसमें छह क्वेश्चन दिए हुए हैं आपकी स्क्रीन पर, आप देख सकते हैं। किसान का बेटा डॉट डॉट लाठी को मारा गया, चिलभांजी का शाब्दिक अर्थ क्या है? कवि ने किस पर व्यंग्य लिखा है? दोहा के प्रथम चरण में कितनी मात्राएँ होती है? संचार का क्या अर्थ होता है? मीरा की काव्य की मूल भाषा क्या है? यह आंसर दिया हुआ है। पहले का होगा कारकुन, दूसरे होगा दूसरे का आंसर होगा चिंजारों ने, और तीसरे का आंसर होगा वर्तमान समाज व्यवस्था, चौथे का आंसर होगा तेरह, और पांचवें का आंसर होगा चलना, और छठे
अगर आपको लगता है इंग्लिश बोलने में डर तो आज ही जुड़ जाइए डाउटनट के इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स के साथ, जहां आपको इंग्लिश के टॉप टीचर्स हिंदी भाषा के माध्यम से इंग्लिश बोलना सिखाएंगे, वो भी आसान भाषा में। तो अगर आपको अंग्रेजी बोलने में हिचकिचाहट आती है, अगर आप अंग्रेजी में हीरो बनना चाहते हैं तो आज ही जुड़ जाइए डाउटनट के इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स में और ऐप पर आकर कोर्स खरीदे और अपने इंग्लिश बोलने के सपने।
छठवें का आंसर होगा राजस्थान, राजस्थानी। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। तो एक वाक्य में उत्तर लिखिए क्वेश्चन नंबर तीन में है, मोहन पढ़ने के लिए किस शहर में गया? जो मोहन है वह पढ़ने के लिए किस शहर में गया? तो यह लखनऊ में गया। उजरी कौन थी? तो उजरी गाय थी। किसान की पत्नी की मृत्यु कैसे हुई? दवा की कमी के कारण। भवानी प्रसाद मिश्र की माँ कैसे थी? तो अनपढ़ थी। क्वेश्चन नंबर पाँच, रस के कितने प्रकार होते हैं? तो रस के दस प्रकार होते हैं। रस के कितने अंग होते हैं? नाम सहित लिखिए। तो रस के अंग स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव होता है। इसी तरह अगला क्वेश्चन जो कि लॉन्ग टाइप के आंसर क्वेश्चन है। दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे रेड वाला बटन है, उसे प्रेस करके सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लें। क्वेश्चन नंबर चार की बात करते हैं तो आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर चार दिया हुआ है। नमक का दरोगा कहानी से पंडित अलोपीदीन के व्यक्तिगत में से कौन से दो पहलू उभर आते हैं? इनका स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर चार आपकी स्क्रीन पर पूरे के पूरे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके अर्धवार्षिक एग्जाम में पूछे जाएंगे। यह मॉडल पेपर है, कोई भी रियल पेपर नहीं है। जैसे ही रियल पेपर मिलेगा मैं प्रोवाइड करा दूंगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम को आप ज्वाइन कर लें, आपको वहां pdf प्रोवाइड करा दिया जाएगा। ये सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके पेपर में 90 प्लस परसेंट पूछे जाने की संभावना है। क्वेश्चन नंबर छः देख लेते हैं। जनसंचार माध्यमों का आम जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा? जो जनसंचार माध्यम है उसका आम जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा? इसी तरह बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सात की। तो लोकलाज खोने का अभिप्राय क्या है? जो लोकलाज होता है उसे खोने का अभिप्राय क्या है? इसका भी स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर लीजिए। अगर इसका pdf चाहिए तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का या आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं W W dot A K four academy dot com. पाथिक का मन कहाँ बिछड़ना चाहता है? फटाफट स्क्रीनशॉट कर लीजिए। सारे के सारे क्वेश्चन लॉन्ग टाइप के हैं और पूरे के पूरे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। स्वाधीन भारत में किसानों की क्या स्थिति है, इसका भी स्क्रीनशॉट आप कर लेंगे। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस की। तो क्वेश्चन नंबर दस आपके स्क्रीन पर राजस्थानी में कोई कुई को किसी क्या कहते हैं? इन गहराई को व्यास समान गुणों के समान कुओं के, यहाँ पास कुओं होगा, कुओं की गहराई में और व्यास में क्या अंतर है? क्वेश्चन गलत हो गया है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लेते हैं। लता मंगेशकर को भी बिजोड़ गायिका क्यों माना जाता है? लगा मंगेशकर को बिजोड़ गायिका क्यों माना जाता है? लगा मंगेशकर जो थे उनको बिजोड़ गायिका क्यों माना जाता है? कोई तीन कारण लिखिए। क्वेश्चन नंबर बारह देख लेते हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये एप्लीकेशन है, परीक्षा अवधि में ध्वनि विस्तारक यंत्र से प्रतिबंध लगाने हेतु जिलाधीश को पत्र लिखना है, जो कि हर बार एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे बोर्ड एग्जाम हो आपके, चाहे एग्जाम हो प्री बोर्ड, अर्धवार्षिक, तिमाही, छमाही, कोई भी एग्जाम हो, सभी में पूछा जाता है। इसके अथवा में प्रश्न है, आप इन दोनों क्वेश्चनों को तैयार कर लीजिए, एक क्वेश्चन अवश्य पूछा जाएगा। नगर के सहायक मंत्री या नगर पालिका अधिकारी को जल अनियमित आपूर्ति या मोहल्ले में गंदगी व्याप्त संबंध में शिकायत पत्र लिखिए। यह भी क्वेश्चन आ सकता है कि नगर के सहायक मंत्री को जल अनियमित आपूर्ति के व्याप्त में संबंध शिकायत पत्र लिखिए या मोहल्ले में गंदगी। अलग अलग क्वेश्चन भी आ सकते हैं, एक साथ भी आ सकता है। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की, जो कि लेटर आपको पूछा जाएगा। अपने बड़े भाई या बड़े बहन के शादी में सम्मिलित होने के लिए अपनी सहेली या मित्र को पत्र लिखिए। यह यह भी वेरी से वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप सारे के सारे क्वेश्चन तैयार कर लीजिए, आपको पूरे के पूरे नंबर मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह में क्या है, उसी का अथवा हाई स्कूल में प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होने पर अपने मित्र को बधाई पत्र लिखिए। इन चार क्वेश्चनों में से दो क्वेश्चन अवश्य पूछे जाएंगे। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की, तो क्वेश्चन नंबर सोलह में क्या है, लेखक परिचय। निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का परिचय लिखिए, भाषा शैली और साहित्य में स्थान लिखने हैं, जिसमें प्रेमचंद्र है और मुक-, बाल मुकुंद गुप्त है। इसका अगर वीडियो चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप चेकआउट कर सकते हैं। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की, मीरा तथा दुष्यंत कुमार कवि का कवि परिचय लिखिए। मीरा या दुष्यंत कुमार का कवि परिचय लिखना है, जिसमें निम्न बिंदुओं के आधार पर लिखना है। दो रचनाएं, भावपक्ष, कलापक्ष और साहित्य में स्थान। इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मीरा और दुष्यंत कुमार। आप सारे के सारे क्वेश्चन इस तैयार कर लीजिए, आपके अर्धवार्षिक परीक्षा में अवश्य आएंगे। यह एक गद्यांश पद्यांश है जिसे आप तैयार कर लीजिए, पेपर में पूछा जाता है, अक्सर पेपर में पूछा जाता है, इसको भी तैयार कर लीजिए। ये क्वेश्चन दिए हुए हैं उसका, इसका भी तैयार कर लीजिए। मेन टॉपिक आता है निबंध में से एक, सॉरी निम्नलिखित में से एक निबंध लिखिए, जो कि वेरी से वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महामारी कोरोना वायरस, इसका निबंध मैं अपने चैनल पर ऑलरेडी प्रोवाइड करा चुका हूं। जो बच्चे वीडियो न देखे हों तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर देख सकते हैं। महामारी कोरोना वायरस ये पेपर में हमेशा पूछा जाता है। अनुशासन का महत्व, विद्यार्थी अनुशासन, भारतीय समाज में नारी के स्थान और जीवन में खेलों का महत्व और विज्ञान वरदान का अविश्व रूप। इन पांच क्वेश्चनों में से दो या तीन क्वेश्चन अवश्य आपके पेपर में आएंगे। आप तो सारे के सारे क्वेश्चन तैयार कर लीजिए। आई हो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो लाइक कर लीजिए और pdf के लिए हमारे टेलीग्राम में ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम में अगर ज्वाइन नहीं हो रहा तो आप टेलीग्राम या में जाकर सर्च करिए W W dot sorry Rk4 Academy, आप जाकर वहाँ ज्वाइन कर लीजिए। आपको pdf के लिए W W dot Rk4 Academy dot com पर जाकर सर्च कर लीजिए। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, इससे सारे के सारे क्वेश्चन आने वाले हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। मॉडल पेपर है, कोई भी रियल पेपर नहीं है। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करके चैनल को रेड वाला बटन है उसे प्रेस करके उसके बगल में बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेट ऑप्शन नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।